गीता ज्यान को सातों अध्याए और सातों अध्याए में किसा हो। सातों अध्याए में त्यो सुरूप को त्यो अंतीम सुरूप को त्यो अंतीम इस्थिति को त्यो परमातमा तत्तो को। श्री किष्ण को सुरूप की हो जहां अर्जुन लाई ले रजानुचा अर्जुन ले पनी पाउनुचा मानिस तेखी इस्वर समको मानिस तेखी भगवान समको मानिस तेखी परमेश्वर समको मानिस तेखी परमात्म समको ते मुक्तिको मुक्षेको समाधिको तो सब्दमा ज तो इस्वर मानव को सोरूब कस्त शा भने कुरा, मात्र मानव लाई जानकारी दियो भने, अहिले दिने तो जानकारी नहीं हो, अर्जुन लाई, अहिले तो सोरूब को जानकारी दियो भने, उन लाई अलिकति उनमुखता बर्ष, अजे तिव्रता बर्ष एस तो शाही भने तुन तो गण् lit अनुभव ने हो तेन आता विकषीत भायर आपू पआलेफ्ट यः पच्य मातरे तो अनुभव तेसमा स्थित्त अ अनि तियो श्थित्यमा आप विचारण गण्गिःपच्य मातरे तो मिल ने हो अहिले अर्दुन लाई भनेरे मातरे तो मिल लाई ना तई पने तिसको जानकारी मिल्यो भने फेरी यो भन्दा पहिलो अध्या चाईटों अध्यामा ध्यान दियेगो चा ध्यान आम ले दुबै मारगी ले ध्यान लाई उपयोग गानू चा ध्यान को सानो जलक पनी मिलियो बने तेही इस्तितिको तेही अंतियम इस्तितिको जानकारी मिलियो जलक मिलियो तेही जलक लाई ज्यान मारगी ले इस्मृरीत गरदे या भक्ति मारगी ले जाई भाव करदे आप भित्र अंतस्म एसलाई संकलित गरियो एसलाई जागरित गर यो एक आग्रा गर्र एसलाई नहीं एक लक्षे बनायारा अभ्यास गरियो बने अज़ती ब्रता आउंच अथा तु अंतिम इस्थित्रिको जानकारी यहां दियेकोच तु शरूप कहतोच अब किष्णा ले आपनो शरूप बन्छन मा बाहिर इस्थूल रूप माता एही पन्च तत्तो और मन बुद्धिय हंकार मन भने को बिचार और मन भने को इस्त्रिकोण जानित जसलाई भक्ति मार्गी ले अपनावन सक्षन रिदेह केंद्र मा रहेरा रिदेह केंद्र को आखा मन यो भक्ति मार्गी को आखा अब विचार भनेको ज्यान मार्गी को आखा, बुद्धी को आखा अब अहंकार भनेको जानने छेमता, जानन सकने छेमता, जानने वला तेलाई जानदे जानदा, ज्यान गरदे जानदा, मा जानन सक्छू भने अहंकार हुन्छ, जानने पची सक्क्किव जान्न को लागी छेमता बनेको अहंकार हो जान्ने छेमता अहंकार हो यह मानिस नजानी कना जान्नकारी लाई ज्यान बननेर अहंकारी बन्छन त्यों होई जान्नकारी लियेर ज्यान को अनुभाव बन्नो मुर्खा बन्नो त्यों अहंकार मुर्खता मुढता बन्नो जसले ज जाननसक्न छह्मत मैले यह ए जाने अव यह जाने यह इसरी जानद Hai झाने अहंकार्ए। यह फेर चाहिंचाने यह सक्रात्मक अहंकार हो यह पनि जाहिंचिः। अब यो इस्थोल रूप भयो, यो मेरो इस्थोल रूप अब इसवेई छेमता को उपयोग गर्दैमा अंतर्मुख बन्दै तो अंतस्मा तो आत्म तत्त, तो अंतीम तत्त, जहां हमें इस्थित हुनू छो, तो शुरूप लाई अर्जुनलेश्मा जानकरी पाउने छान। के भनियेको छा अब भने भक्ति मार्गा भयको कारण वा निस्काम मार्गा भयको कारण। अब एहां हामिले सानो सानो इस्थर लाए पनी देवी देवता लाए पनी वा जुन यो पंच तत्तो छाई एही पंच तत्तो को सुरूप लाई एही पंच तत्तो ज्यारा जे पाहिन छाई एसे लाई हामिले देवी देवता को अनेक रूप माने रहा हामिले जुन भक्ति गर अब एस लाई देखायर तो शुरूप देखायेगोच अब इनी हरुको पुजा गर्णू यो अल्प बुद्धी भयो मेरो शुरूप चा माथी छो मभन्दा तला जुन मेरो इस्थूल रूप चा पंच तत्त को यही मेरो यही पंच तत्त को रूप अनेक देविदेवता को इनाई लाई तिमले पुज न थालेव इनाई मा भक्ति गर्ण थालेव रए थालेव बने यहां सम्मा कामना चा यहां इच्छा राखेरा नहीं तो भक्ति होंच तो भक्ति माने इच्छा होंच तो पुजा मा बने इच्छा होंच तु मेरो इस्थूल रूप हो तु मेरो बाह्तवीक रूप होई न, यहां सम्मात्य में अलप बुद्धी नहीं हो, यहां योगर्णु बेर्था छो, मेरो सोरूपलाई जानेव भने योगर्णु पर देई न, यो पुजा, भक्ती, जहां लाग छो, जहां कामना द्वारा, इच्छा सहीत लाग छो, तु तेहीं फशेओ बने, तेहां जिये मिलच, तेव छिएण भवंगोर्णु फईरी तो दिनेवाला अंतियम तत्त पनी मनेई हो, तो देखेनेवाला पनी मनेई हो, के बल्थेम्रो भक्तिलाई मत्र महिलें मानेरे केही दिन छू, उस द्वारा, उस देवी देवता, द्वारा दिने ता मने हुँ ते मिले जसको पुजा गर तो दिने वाला मने हुँ तर तु पुजा मा फशेर कामानामा सधेही फशेर है रहे तिमी तु शुरूपलाई जाने नौ। मलाई नही भजन करे नौ। मेरो नही भजन करे नौ। मेरो नही श्मृत करे नौ। मलाईने अभ्यासगार मलाईने इपायनाउ भनेता तो मेरो इस्थोल रूपको ती देवी देवताको इस्तरमा गयरे तीमिले जुन पुझा करशों त्यों बेर्षा हुँँच त्यहां बड़ा जेपाउंच फेरी तेसमा तीमि कामानामा बाणिन चाउं फेरी तो पाप तेर जान्छ जेपाउंच फेरी तो हो पाप तेर जान्छ जान्छ कि नकी तेहांत कामाना इच्छा इच्छा हैँ तो मेरो इस्थोल रूप Katy मों अन्थिम रूप समाति में आउनुचर तो अंथिम रूपलाई देखनूचर पुझा लाई होए ने कि मेरो अन्थिम रूप्र ज यही चेतनाव, अथ है इए निवन चेतन इस्टै भोत, पित्रि, यो कुल धार्म, देभी दिवता, यो कहिभन पुजाः गर्णू परदेने, मेरो सोरुपको जानगारी ये पची, यही शोरुपलाई मनन गर्णुने पुजाहो यही शोरुपलाई भाब गर्णुने यही शोरुपलाई जान्नुने पुजाहो यही शोरुपलाई जान्दै सहीमा उत्रने अभ्यास गर्णुने पुजाहो अरुकर्णु परदैना त्योजहने तिम लिए जे पाऊँ छाओ जे पाऊँनाको लागे गर छाओ तु दिने मनरे हूँ फिर तु मैलने आर्णे हो फिर तू तिम लिए जे दिन Monica और ना न अन पर दाने हो अथा दुबेले ध्यान गर्छन, ध्यान मात तो सुन्य इस्तिते आउंच, एच अरी जाननु पर्यों, तो सुन्य इस्तिते लाई बचायरा, सम्रचन गरेरा, अभ्यास गर्दे जाने, समर्पण एती रहनु पर्यों कि यो भन्दा और को कुनेही कर्म नाई छाई साधना काल भनेको यो हो, सम्पोण समर्थे, सम्पोण छेमता, आपनों छेमता कत्ति बनी नवचाईकन, बाहेरा रा भित्र कत्ति बनी नवचाईकन, बिल्कुले, समर्पेद बाहेरा सम्पोण रुपले लागे हो भने, मात यो साधना छीटो प्राप्ते हुन्च, साधना द अध्यान को प्रयोक्साला लाई उपयोग गन पर दुबई मार्गीले ध्यान मत्यों सुरुपको जानकारी मिलच अनि त्यसलाई स्म्रीद गरदे त्यसलाई भाब गरदे हमिले वित्र बाहिर सवयलाई समेटे योगमा आरूड फायर लागन परे साधानामा योगा आरूड अपड़ ज्यान मार्गीले बाहिर भित्र दुबई बाटा समेटे येर एक इस्सोर। उसे ही को लागी अग्रसर रहन परे। बाहिर गरदे छा बने बने उसको लागी वित्र गरदे छा बने बाहिर बाटा पने बाहिर बाटा पने दुबई बाटा शाक्छी भाव द्वा जुग्यानी उन मुक्ष यो उनको लागे अत्तिक प्यारो चुछ